अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे Consequences of deforestation के बारे में। कॉन्सिक्वेंसेस मतलब होता है परिणाम। तो अगर हम यहाँ पे बड़ी मात्रा में जंगल काटते हैं उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, deforestation बोलते हैं। और उसका यहाँ पे हमें क्या-क्या परिणाम भोगना पड़ता है वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे। The destruction of forest by the excessive cutting down of forest trees can make the forest disappear completely one day. तो यहाँ पे बोला गया जैसे हम यहाँ पे पेड़ों को काट रहे हैं और उनका उपयोग कर रहे हैं, एक दिन ऐसा आएगा जहाँ पे बिल्कुल जंगल ख़त्म हो चुके होंगे। अब यहाँ पे देखते हैं उसके परिणाम के बारे में। तो पहला यहाँ पे दे रखा है deforestation will lead to a shortage of food and other forest products. तो हमें पता है जो फॉरेस्ट से सिर्फ वुड नहीं मिलता, बाकी चीज़ें भी मिलती है। और बाकी चीज़ें मैं यहाँ पे बताऊँ तो जैसे कि हमारा हनी हो गया, गम हो गए और बाकी वैक्स हो गए, ये सारी चीज़ हमें कहाँ से मिलती है, हमें फॉरेस्ट से ही मिलती है। तो इससे वुड की शॉर्टेज नहीं होती, इससे बाकी चीज़ों की भी शॉर्टेज हो सकती है। तो सेकंड पॉइंट में यहाँ पे बोला गया है deforestation will cause an increase in temperature of earth's atmosphere leading to global warming. तो यहाँ पे अर्थ का टेम्परेचर इसलिए इंक्रीज होगा क्योंकि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। इंक्रीज इसलिए होगी क्योंकि जो हमारे पेड़ होते हैं वो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेते हैं, कंज्यूम करते हैं। अगर पेड़ यहाँ पे कम हो जाएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस अर्थ में क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। अब कार्बन डाइऑक्साइड करती क्या है, जब ये हीट रेज वहाँ पे सन से आती है तो ये इसको ट्रैप कर लेती है, जिसकी वजह से यहाँ पे अर्थ का टेम्परेचर यहाँ पे क्या होगा, इंक्रीज होगा। और जब अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो ग्लोबल वार्मिंग का खतरा अपने आप बढ़ जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे ये वाला भी सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसलिए हमें यहाँ पे पेड़ों को बचाना चाहिए। थर्ड पॉइंट है हमारे यहाँ पे deforestation will cause soil erosion making the soil infertile and lead to desertification. Desertification यहाँ पे बैरन लैंड को बोलते हैं, अनुपजाऊ जमीन को बोलते हैं। मतलब वहाँ पे एक तरह से डेजर्ट लैंड बन जाएगा। ऐसा इसलिए होगा, जो पेड़ के रूट्स होते हैं वो यहाँ पे क्या करते हैं, सॉइल को जकड़ के रखते हैं। जो यहाँ पे फर्टाइल ज़मीन होती है, जो उपजाऊ ज़मीन होती है, वहाँ पे उसको पकड़ के रखते हैं, क्योंकि जो ऊपर की सॉइल होती है वो यहाँ पे उपजाऊ होती है। अब होगा क्या, जब हम पेड़ को काट देंगे, जो टॉप मोस्ट सॉइल होती है वो यहाँ पे क्या होगी, हवा चलने के कारण या बाढ़ आने के कारण वहाँ पे क्या होगी, वो बह के चली जाएगी। जब वो बह के चली जाएगी तो वहाँ पे कोई भी चीज़ दोबारा नहीं उगेगी और वो लैंड वहाँ पे क्या हो जाएगा, डिसर्टिफिकेशन हो जाएगा, अनुपजाऊ बन जाएगा और एक तरह से डेजर्ट लैंड बन जाएगा। तो ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमें पेड़ को वहाँ पे नहीं काटना चाहिए। तो फोर्थ पॉइंट यहाँ पे बोला गया deforestation will cause frequent flooding of rivers leading to loss of life and property. अगर हम यहाँ पे जंगल को बड़ी मात्रा में काट देंगे तो वहाँ पे बाढ़ आने का खतरा हो जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि जब वहाँ पे बरसात होती थी तो वहाँ पे क्या करते थे, जो पेड़ के रूट्स होते वो उस वाटर को कंज्यूम करके नीचे ग्राउंड वाटर तक पहुँचा देते थे। अगर वहाँ पे पेड़ ही नहीं रहेंगे तो वो पानी ऊपर रहेगा और पानी वहाँ पे जमा होने की वजह से वहाँ पे बाढ़ का खतरा बन सकता है और वहाँ पे हमारी प्रॉपर्टी का भी नुकसान हो सकता है। तो फिफ्थ पॉइंट यहाँ पे बोला गया है deforestation affects the water cycle leading to decrease in rainfall. Deforestation के कारण यहाँ पे वाटर साइकिल पे इफेक्ट पड़ेगा और बारिश यहाँ पे क्या होगी, कम होगी। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो पेड़ होते हैं वो यहाँ पे ट्रांसपिरेशन प्रोसेस करते हैं अब ट्रांसपिरेशन प्रोसेस यहाँ पे क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो यहाँ पे रूट से क्या होता है, पानी जाता था पेड़ों के सारे पार्ट्स पे और लीव्स पे भी जाता था, और लीव्स पे पानी आने की वजह से वो वेपर की फॉर्म में क्या जाता था, दोबारा ऊपर जाता था, जिसकी वजह से बादल बनते थे और रेनफॉल होता था। इसलिए अगर वहाँ पे पेड़ ही नहीं रहेंगे तो वहाँ पे रेनफॉल भी कम होगा, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हो सकता है, सूखा आ सकता है। सिक्स पॉइंट यहाँ पे है, deforestation leads to the extinction of many wild animals and plants. जैसे हम यहाँ पे जंगलों को काट देते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, जो काफ़ी जंगली जानवर होते हैं, जो पौधे होते हैं, वो यहाँ पे क्या होते हैं, ख़त्म होने की कगार पे आ जाते हैं, क्योंकि वो उनका घर है। अगर किसी का घर उनको छीन लिया जाए तो वो कहाँ रहेंगे। तो इसलिए वहाँ पे ऐसा होता है, जो जंगली जानवर होते हैं, पौधे होते हैं, वो ख़त्म होने के कगार पर आ जाते हैं। होप आपको यहाँ पे इसके परिणाम के बारे में पता चल गया होगा कि अगर हम यहाँ पे जंगलों को काटेंगे तो इसके कितने भयानक परिणाम हो सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक।